प्रेग्नेंसी में एक्सरसाइज करने से गर्वती महला को और गर्व में शिशु को कौन-कौन से फायदे होते हैं गर्वती महला को कब एक्सरसाइज करना चाहिए, कब एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए और exercise की दोरान गर्वती महिला को कौन-कौन सी साधानिया बरतनी जाएगे और किस टाइब का exercise गर्वती महिला कर सकती है तो friends अगर आप ये सारी चीजे डेटेल में जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को end तक जरूर देखें वीडियो सुरू करने से पहले मैं आप से एक चोड़ी से request करूँगा अगर आपको वीडियो पसन आयते इस वीडियो तो like करिए गाई और इसी तरह के हमारे खास वीडियो देखने के लिए हमारे सेहत्रा चैनल को सब्सक्राइब कर ले सबसे पहले आपके पास पहुँच जाये करें सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रेगनसी में एक्सरसाइज करने से गर्ववती महिला को और गर्मिर शिशु को कौन-कौन से बड़े फायदे होती है सबसे पहला बड़ा फाइदा ये होता है कि गर्वती महिला का प्रेगनेंसी की दौरान वेट गेड नहीं होता है जाहतर गर्वती महिला का प्रेगनेंसी की दौरान वजन जादा बढ़ जाने के वज़े से delivery की time काफी सारी problem को freeze करना पड़ता है दूसरा जो सबसे बड़ा फाइदा ये होता है कि pregnant woman के normal delivery की chances काफी ज़्यादा बढ़ जाते हैं जातर pregnant woman normal delivery की ख्वाइस करती है तो अगर आपको भी normal delivery चाहिए तो pregnancy की दौरान आपको exercise ज़रूर करना चाहिए इसके लावा गरवती महिला के back pain, constipation, apache, diabetes और high blood pressure के risk को भी exercise करने से कम किया जा सकता है इसके लावा अगर गरवती महिला exercise करती है तो इसी उन्हीं रात के नीन भी बहुत ही अच्छी हो जाती है और exercise करने से गरवती महिला के गर में शिशू का विकास भी बहुत ही अच्छी तरीके से हो पाता है और गर में शिशू healthy रह पाता है तो अब हम जानते हैं कि pregnancy के दौरान exercise करने के लिए गरवती महिला को कौन-कौन सा precautions लेना चाहिए कौन-कौन सी साउधानिया बरती चाहिए सबसे पहले precautions pregnant woman को ये लेना है कि कोई भी exercise शुरू करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से उस exercise के बारे में जरूर बुछना है को easy exercise को ही चूज करना है बहुत सारी exercise हैसे होते हैं hard और heavy exercise होते हैं जो आपके complications को और भी ज़्यादा बढ़ा सकता है तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है दूसरा जो आपको precautions यह लेना है कि pregnancy के दौरान आपको 20-30 minute ही हर रोज exercise करना है इससे ज़्यादा exercises नहीं करना है और आप कोशिच करें कि हफ़ते में आप 4-5 बार exercise करें इससे आपको बहुत सारे benefits भी होंगे इसके साथ exercise करने के दौरान आपको enormous amount में adequate amount में पानी पीते रहना है यानि कि आपको अपने body को hydrate टकना है क्योंकि exercises के दौरान अगर आप dehydrate हो जाते हैं तो इससे आपकी pregnancy को problem भी हो सकती है तो अब हम जानते हैं कि गर्वती महला को pregnancy के दौरान exercise कब नहीं करना चाहिए इस बात का ध्यान अखना है कि अगर आपका वजन pregnant होने से पहले बहुत ही कम था तो pregnancy के दौरान exercise बिलकुल भी नहीं करना है इसके साथ ही अगर आपको twine pregnancy है तब भी आपको exercise करने से पहले एक इसके साथ ही अगर आपकी pregnancy में कोई placenta disorder है आपको placenta previa है या आपकी pregnancy बीच pregnancy है तब आपको exercise pregnancy के दौरान नहीं करना चाहिए इसके साथ ही अगर आपको pregnancy के दौरान किसी भी तरह का discharge हो रहा है किसी भी तरह का स्राव हो रहा है तब आपको कभी भी exercise नहीं करना चाहिए तो अब हम जानते हैं कि गर्वोती महिला को किस टाइब का exercise करना चाहिए यानि कि किस तरह का exercise करना चाहिए गर्वोती महिला को कभी भी heavy और hard exercise नहीं करना चाहिए गर्वोती महिला swimming कर सकती है, walking कर सकती है, stationary cycling कर सकती है, aerobics exercises कर सकती है कुछ prenatal exercises होते हैं उसे कर सकती है या कुछ ऐसे yoga भी होते हैं जो खास कर pregnant woman के लिए होती है तो ये सारे exercises pregnant woman बिल्कुल कर सकती है इससे उन्हें या उनके घर में शेश्य को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होता है बलकि और भी बहुत सारे फायदे होते हैं तो अब आपके मन में सवाल होगा कि pregnancy के कौन सी महीने में आपको exercises करना चाहिए फिंट्स में आपको दादू pregnancy के किसी भी महीने में exercise किया जा सकता है लेकिन हाँ इस बात का ध्यान रखना है कि pregnancy के 7 और 8 महीने में exercises थोड़ा कम करना है अगर आप pregnancy के 1st trimester, 2nd trimester में आधा घंटा हर रोज exercise कर रहे थे तो आपको pregnancy के 8 और 7 महीने में 15-20 मुनेट ही exercise करना है और बहुत ही light exercise करना है तो friends I hope कि मैंने आपके मन से वो सारे questions का answer कर दिया होगा और आपको ये video बहुत पसंद भी आई होगी तो वीडियो को ने चेक like बटनों का इस video को like जरूर करें, like करने से मुझे ये पता चलता है कि मेरी इवनाई वीडियो आपको बहुत ही पसंद आ रही है मैं आपके लिए इस तरह की useful and informative video हर रोज बनाता रहूँ और ये video करसे लागा नीचे comment करके मुझे जरूर बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ WhatsApp पर जरूर शेयर करें होज सकता है कि आपके friend में किसी family member भी इस video के लिए इंतजार करें होंगे तो उनके लिए video बहुत ही खास हो जाएगी तो friends मिलतो हूँ आपसे अगले डोमे तब तक के लिए bye bye take care and goodbye